प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सब लोगों को जय मसीह की। दोस्तों, हो सकता है आपका मन उदास हो, आप अशांत हो किसी भी कारण से और आप शांति की तलाश कर रहे हैं, परंतु आपको कहीं भी कोई शांति नहीं मिल रही है। तो दोस्तों, मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप प्रभु यीशु मसीह के पास आएं तो प्रभु यीशु मसीह आपको शांति से भर देंगे। वो असीम शांति को आपके ऊपर उड़ेलेंगे, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह का नाम ही शांति का राजकुमार है। और वचन में लिखा है कि प्रभु यीशु मसीह शांति का स्रोत है। यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके चौदहवें अध्याय और सत्ताईसवें पद में इस प्रकार से लिखा है, प्रभु यीशु मसीह ने कहा, मैं तुम्हें शांति देता हूं, मैं तुम्हें अपनी शांति देता हूं, जैसा संसार तुम्हें नहीं देता वो शांति मैं तुम्हें देता हूं। तुम्हारा मन व्याकुल ना हो और तुम्हारा मन डरे नहीं। दोस्तों, प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि मैं तुम्हें अपनी शांति दूंगा। और यूहन्ना रचित सुसमाचार सोलहवें अध्याय और तैंतीस पद में यीशु मसीह इस प्रकार से कहते हैं कि तुम्हें मुझ में शांति मिले। संसार में तुम्हें क्लेश होता है, परंतु ढाढ़स बांधो, क्योंकि मैंने संसार को जीत लिया है। दोस्तों, हो सकता है कि हमें इस संसार में क्लेश हो, हमारे जीवन में विपत्तियां हो, दुख हो, परेशानियां हो, क्लेश हमें उठाने पड़े, परंतु यीशु मसीह कहते हैं ढाढ़स बांधो, क्योंकि मैंने संसार को जीत लिया है। तुम्हें मुझ में शांति मिले, मैं अपनी शांति को तुम्हें दूंगा। और गिनती किताब छह अध्याय और छब्बीस पद में इस प्रकार से लिखा है कि यहोवा अपना मुख तेरी ओर करे और तुझे शांति दे। यदि आप यीशु मसीह पर विश्वास लाते हैं तो यहोवा परमेश्वर अपने मुख का प्रकाश तुम पर चमकाएगा और तुम्हें वो शांति से भर देगा। दूसरा थिस्सलुनीकियों और तीन और सोलह में इस प्रकार से लिखा है, प्रभु जो शांति का स्रोत है वो आप ही तुम्हें सदा और हर प्रकार की शांति देगा। सो दोस्तों, प्रभु यीशु मसीह शांति का स्रोत है। यदि आप अपने जीवन में अशांत हैं, यदि आप आज उदास हैं, यदि आपको कहीं भी शांति नहीं मिल रही है, तो प्रभु यीशु मसीह के पास आएं, प्रभु यीशु मसीह को अपना जीवन दें। यीशु मसीह कहते हैं, तुम्हारा मन व्याकुल ना हो, तुम्हारा मन डरे नहीं, ढाढ़स बांधो, दृढ़ हो जाओ, क्योंकि मैंने संसार को जीत लिया है। मेरे प्रिय दोस्तों, आप यीशु मसीह पर विश्वास लाएं, यीशु मसीह आज आपको शांति से भर देंगे। आइए हम दुआ करें। प्रभु यीशु मसीह, मैं आपका धन्यवाद करता हूं पिता परमेश्वर, जितने भी लोग प्रभु आज अशांत हैं, जिनके मनों में शांति नहीं है, प्रभु आप उन्हें अपनी असीम शांति से भरें। प्रभु उन पर अपने मुख का प्रकाश चमकाएं और उनके जीवन को शांति से भरें। प्रभु यीशु के नाम में, आमीन।